आज हम बचत के फायदे, फिजूल खर्ची के नुकसान, वित्तीय योजना के बारे में जानेंगे।
ये वित्तीय क्या होता है?
वित्तीय का मतलब होता है पैसे से जुड़ी बातें, जैसे आपकी आमदनी, खर्चों और बचत से जुड़ी बातें। सभी लोगों की कुछ ना कुछ ज़रूरतें होती हैं और हम अपनी आमदनी से इन ज़रूरतों को पूरा करते हैं। अगर हम योजना बना के खर्च करें तो अपने और अपने परिवार के लिए खुशहाल भविष्य बना सकते हैं।
पर सर जी, हमारे तो खर्चे इतने ज़्यादा हैं कि हमारी बचत तो होती ही नहीं है।
एक बात बताएँ, आप लोगों में से कितने लोगों को पैसे की तंगी का सामना करना पड़ा हो और उधार भी लेना पड़ा हो?
मुझे बच्चे की शादी में पैसे कम पड़ गए थे, तब पैसे उधार लेने पड़े थे।
क्या आपने अपना उधार चुका दिया या उधार अभी भी बाकी है?
नहीं नहीं, मैंने तो कब का उधार चुका दिया। आखिर कर्ज पर ब्याज भी तो देना पड़ता है।
तो आप लोगों ने ये उधार चुकाए कैसे?
हम लोगों ने तो अपनी बचत से उधार चुकाया। कुछ खर्चे जो ज़रूरी नहीं थे, वो कम कर दिए, बस और क्या।
अभी तो आप लोग कह रहे थे कि आपके खर्चे इतने ज़्यादा हैं कि बचत होती ही नहीं है, फिर भी आप लोगों ने अपना उधार चुकाया। ज़रूरी खर्चे तो हमें करने ही हैं। अब हमें ये तय करना है कि ये खर्चे हम बचत से करते हैं या फिर उधार लेके। हमारे कुछ खर्चे जैसे बच्चों की शादी, घर बनाना, गाड़ी खरीदना, ये हमें पहले से पता होते हैं। और कुछ खर्चे जैसे किसी बीमारी का आना या अकाल का होना, फसल का बर्बाद होना, ये हमें पहले से पता नहीं होता है। हमें दोनों तरह के खर्चों के लिए बचत करनी चाहिए। इन्हीं खर्चों को हम वित्तीय लक्ष्य भी कहते हैं। तो क्या आप अपने भविष्य के दो तीन लक्ष्यों को बता सकती हैं जिसके लिए आपको अभी से बचत करनी चाहिए?
मुझे एक बकरी खरीदनी है।
आपको बकरी कब खरीदनी है
एक साल बाद?
और बकरी की कीमत क्या होगी?
लगभग बारह सौ।
तो आपको हर महीने कितनी बचत करनी होगी?
करीब सौ रुपये।
यही तो वित्तीय योजना है। हमें अपने खर्चे कब करने हैं, कितने करने हैं, उसके लिए कितनी बचत करनी होगी।
माइक्रोसेव द्वारा जनहित में जारी।